हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है Pharmahuts में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ear Discharge के बारे में, जिसको कुछ लोग कान बहने की शिकायत भी कहते हैं। आपने कई बार देखा होगा कि लोगों के कान से कुछ पस लाइक पदार्थ बहता है, कुछ लिक्विड बहता है। उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि ये होता क्यों है, उसके बाद इसके लक्षण क्या होते हैं और इसका ट्रीटमेंट के लिए हम कौन सी Medicine यूज करते हैं। दोस्तों, ये जो कान से पस लाइक स्ट्रक्चर या पस लाइक लिक्विड निकलता है, ये लगातार निकल सकता है या रुक रुक के निकल सकता है। अब अगर इसके हम लोग काजेस के बारे में बात करें कि कारण क्या है, तो हो सकता है अगर आपके कान में कभी कोई इंजरी हुई हो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा साइनोसाइटिस की वजह से भी हो सकता है, यानी कि साइनस में अगर आपके इन्फ्लेमेशन है, साइनस आपको पता है ना कि नाक के साइड में और आपके, आपके फेशियल में जो हड्डियाँ होती हैं उनके बीच में छोटे छोटे गड्ढे होते हैं जिसमें एयर होती है, उनको हम लोग साइनस बोलते हैं। अगर उसमें इन्फ्लेमेशन है तो उसकी वजह से भी कान में डिस्चार्ज हो सकता है, कान बहने की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा अगर ए, आ, किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है गया आपके कान में तो उस टाइम पे भी आपको Ear Discharge देखने को मिल सकता है। इसके अलावा लैरिंगाइटिस यानी कि लैरिंग्स में अगर कोई इन्फ्लामेशन है, फेरिंग्स में कोई इन्फ्लामेशन है या फिर टॉन्सिलाइटिस है यानी टॉन्सिल्स में इन्फ्लामेशन है, तो उस कंडीशन में भी Ear Discharge हो सकता है। तो पहले मतलब सारे रीजंस चेक किए जाते हैं जब भी इलाज किया जाता है कि रीज़न क्या है एक्चुअली, है ना। इसके अलावा कॉमन कोल्ड में कई बार लोगों के कान बहने की समस्या आती है, मतलब कि जुकाम में भी ऐसा देखने को मिलता है। अब अगर बात करें कुछ सिम्टम्स के बारे में तो एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है कि कई बार लोगों के कान में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है, यानी सीवियर पेन हो सकता है कान में। इसके अलावा पसी लाइक डिस्चार्ज होता है कान से, कान से मतलब वाइट मटेरियल बहता है। इसके अलावा कान में भारीपन महसूस हो सकता है, फीवर हो सकता है कुछ कंडीशंस में लोगों को। इसके अलावा इंजरी के केस में कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं, अगर इंजरी हुई है तो उस टाइम पे और भी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है और भी सिम्टम्स दिखाई पड़ सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं ट्रीटमेंट के बारे में कि इसके ट्रीटमेंट के लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए, कौन सी Medicine देनी चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर आपका कान है तो उसको, अगर कान में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो उसको सबसे पहले क्लीन कर लें अच्छे से, क्योंकि क्लीन करके ही आप Medicine यूज करें तो ज़्यादा अच्छा है। इसके लिए एमॉक्सिसिलिन एंटीबायोटिक या फिर सिप्रोफ्लॉक्सासिन 500 सौ एम जी की टैबलेट दी जाती है, एंटीबायोटिक दी जाती है। एमॉक्सिसिलिन या सिप्रोफ्लॉक्सासिन में से कोई एक ही लेनी है 500 सौ एम जी की। सुबह शाम दिया जाता है, 3 से 5 दिन तक ये ट्रीटमेंट किया जाता है। इसके साथ में अगर आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो आप डाइक्लो या एसिक्लोफेनेक के साथ में पैरासीटामॉल की टैबलेट ले सकते हैं। इसका कॉम्बिनेशन आता है, डाइक्लोपैरा के नाम से मार्केट में आता है, आ, तो ये आप ले सकते हैं और ये आपको सुबह और शाम खाना होता है दर्द को ठीक करने के लिए। इसका काम केवल दर्द को ठीक करने का है, ठीक है, बाकी सारा काम एंटीबायोटिक करेगा। इसके साथ में सिप्रोफ्लॉक्सासिन ईयर ड्रॉप दिया जाता है पेशेंट को, आ, और ये कैसे यूज करना है तो इसे हम दो दो ड्रॉप दिन में 3 बार यूज करते हैं, यानी सुबह दोपहर शाम यूज करते हैं। इसको कान में आपको डालते रहना है। ये भी आपको आ, करीब 3 से 5 दिन तक यूज करना है।
अगर बहुत ज़्यादा सीवियरिटी है और ठीक नहीं हो रहा है, मतलब ये टैबलेट्स काम नहीं कर रही हैं, तो उस टाइम पे मोनोसेफ या सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन आईवी दिया जा सकता है, पर एक बार डॉक्टर डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही इंजेक्शन दें। अगर ये सारी चीज़ों से आपका कान सही नहीं होता है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और जांच कराएं कि आखिर रीज़न क्या है आपके कान का बहने का, और उस रीज़न का इलाज कराएंगे तो जल्दी सही होंगे। दोस्तों, ये केवल आपकी जानकारी के लिए वीडियोस होते हैं, तो इस वजह से ध्यान रखें कि अपनी Medicine लेने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, अपने मन से कोई Medicine ना लें, नहीं तो आप लोग के लिए खतरा हो सकता है। तो दोस्तों, ये पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा। हम इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और हमारा हेल्थ मुखिया चैनल भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको प्राकृतिक उपाय चाहिए हर बीमारी के तो।